जो हमारा क्वेशन है वो है क्वेशन नमबर वन फ्रॉम एक्सरसाइज 6.1 जिसमें हमें इन दो टर्मों का एच से फाइंड आउट करना है जो के हमारे पास है हाईएस्ट कोमन फिक्टर तो हम सबसे पहले 5x3y4 को कुछ इस तरह से लिख सबस्दे। 5 x x x y x x y x y x x y .... सorie, क्योंकिछ इदर हमारे पास x थी पाऊउर्ड 3 था और फिक्टर y का प्रॉड तो हमने 3x और 4y लेके अभी 20 की बारी है तो हम इसको सबसे पहले 20 को 20 का LCM निकालेंगे टुटेंज़ 20 फाइफ वांस अभी हम इसको कुछ इस तरह से लेख सकते हैं इन्तो चॉटेंगे टुटेंगे तो में इन्तो फेल में प्रोचेंगे क्योंत में सकते हिस्थirm क्या करो हमारे यह मारी पॉपक्मान क्युक्छ順 इसकी तरफ और 6 x5 और 5 ePOT यह मारे पॉपक्मान क्युक्छ प्रप्रच्स primero you एक्स और Thailand व्याइए अभी हम एच सिएफ निकालेंगे जो कि हम Simple In Common Factors को Multiply करोंगे तो 5 x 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 व्याइए जवाब 5 xk4 y x3 आ ज़ाएगा यही हमारे पास है एच सी एफ है अभी जो है question number two पे चलते हैं जो के हमारे पास है 26 a cube b4 c square और 65 a square b square c 4 अभी हम 26 a cube b4 और c2 को factorize करेंगे अभी हमारे पास 26 to 13 जो है 13 1 जो हमारे पास 2 into 13 into a into a into a into b into b into b into c into c आजाएगा और अभी 65 की बारी है 65 a square b square c 4 अभी हम 65 का सेम निकालेंगे जो के हम 5 one is a 5 one is per carry five three is a 15 two 13 one is a 13 हम इसको लिख सकते हैं 5 into 13 into a into a into b into b into c c हमारे पास 4 मरतबा आजाएगा अभी इन इन दो तर्मों में से common factor हमारे पास 13 है यह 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 भी और यह दो c हमारे पास common factors हैं तो अभी 13, a, a, b, b, c, c हमारे पास आजाएगा तो अभी h c f हमारे पास 13 multiply by a multiply by a multiply by b multiply by b multiply by c multiply by c अभी हमारे पास का जवाब 13 a square, b square और c square है यह हमारे पास h c f है अभी जो है चलते हैं question number 3 पर जो कि हमारे पास है 18 x square y square c 4 और 24 x square y q c 4 अभी हम 18 x square y square और c 4 को factorize करेंगे जो कि हम 18 को 2 9 is 18, 3 3 is 9, 3 1 is 3 तो हम 2 into 3 into 3 into x into x into y into y into c into c into c into c into c और अभी 24 के बारे है, x square y q c 4 24 को हम 2 12 is 24, 2 6, 2 3 is 3, 1 तो हमारे पास 2 into 2 into 2 into 2 into 3 into x into x into y into y into y into y into c into c into c into c into c into c लिख सकते हैं ये x और ये x और ये x और ये x, ay और ये y और ये चारों c हमारे पास common factors हैं अच्छा अभी 2, 3, x, x, y, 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 c, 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 c into y into y into y into c into c into c into c into c हमारे पास 2, 3, 6, x square y square c4 आजागे ही हमारे पास hcfa